Hello friends, welcome to my channel Shraddha's Fashion Hub. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल प्रोफेशनल स्टाइल में पॉकेट बनाने का तरीका, plazo pant में पॉकेट लगाने का तरीका बिल्कुल जैसे टेलर्स लगाते हैं वही मेथड मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। विद इन फाइव मिनट्स आप ये तैयार कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, इससे आसान तरीका पॉकेट लगाने का नहीं हो सकता। तो आइए देखते हैं कैसे बनेगी ये पॉकेट। तो इसके लिए पॉकेट के लिए हमें एक अलग से कपड़ा चाहिए होगा और साथ में यहाँ पे मैंने plazo pant की cutting कर रखी है। आ, plazo pant किस तरह से cutting करते हैं, कैसे stitching करते हैं, इसके ऑलरेडी मैं काफ़ी सारे वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ और साथ में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक्स भी दे दूँगी। यहाँ पे मैं 37 इंच लेंथ का प्लाजो तैयार कर रही हूँ जिसकी हिप है 44 साइज़। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं अलग से दो इंच की पट्टी देने वाली हूँ। अगर आपने पट्टी के लिए इसी में कपड़ा छोड़ा है तो आप दो इंच पहले पट्टी का छोड़ें और उसके बाद एक्स्ट्रा दो इंच छोड़ें। यहाँ पे क्योंकि पट्टी के लिए आ, मैंने अलग से पट्टी लगानी है तो सिर्फ टू इंच छोड़ा है। अगर पट्टी इसी में लगा रहे हैं तो आपको फोर इंचेस मार्जिन छोड़ना है। उसके बाद सेवन इंच पे एक ओपनिंग के लिए जहाँ से हमें अपने हैंड अपने हाथों को अंदर डालना है, यानी कि ओपनिंग के लिए हमें यहाँ पे सात इंच पे एक मैंने मार्क दिया और इस तरह से लगभग हाफ इंच अंदर एक निशान लेने के बाद इस तरह से दोनों निशानों को मिला देंगे। अब हमें ये पॉकेट का कपड़ा लेना है। इसकी लंबाई चौड़ाई मैं आपको बता देती हूँ। ये दो पीसेज हैं कपड़े के। इसकी चौड़ाई लगभग साढ़े सात इंच ली है मैंने और लंबाई यहाँ पर मेरे पास कपड़ा सिर्फ बारह इंच का है, पर आप यहाँ पे फिफ्टीन टू फोर्टीन यानी पंद्रह से चौदह इंच तक की पॉकेट लंबाई में बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये किनारी वाला हिस्सा है, ये मैंने अपनी तरफ रख लिया है। यहाँ पे हम हल्की सी गोलाई देंगे एक इंच की। इधर से हमारी पॉकेट ओपन होगी, ये गोलाई इधर से दी है मैंने। और ऊपर साढ़े तीन इंच पर एक निशान लिया मैंने और इसे इस तरह से हल्का सा कर्व देके नीचे मिला दिया। अब जो हमने ये निशान लगाए हैं इन पे cutting कर देंगे। तो इसमें जो हमने इस ऊपर साढ़े तीन इंच का हिस्सा रखा है ये हमारा बेल्ट की तरफ आने वाला है और जो नीचे चौड़ा हिस्सा है यहाँ हमारा ये नीचे पैंट में नीचे के हिस्से में आएगा। तो ये देखिए ये इस तरह से अब मैंने एक पीस हटा दिया है और इसे अब जोड़ना कैसे है मैं दिखाती हूँ। देखिए पैंट में जो हमने ये निशान लगाया है वो हमारा सीधा साइड है, इसके ऊपर पॉकेट को मैंने उल्टा करके रखा है, यानी ये जो हम जोड़ेंगे उस समय हमारी पैंट सीधी होनी चाहिए और पॉकेट को मैंने उसके ऊपर उल्टा करके रखा है। अब जो निशान मैंने लिया था नीचे सेम वही निशान मैं पॉकेट पे ले रही हूँ और इस तरह से क्योंकि इजी हो जाता है, ऊपर से हमें दिखाई देगा तो यहाँ से stitching करना इजी हो जाएगा। यहाँ सिलाई मार्जिन मैंने आधा इंच रखा था तो उसी के ऊपर अब मैं ये स्टिच कर रही हूँ।
तो जैसा निशान लगाया है, बिल्कुल वैसी ही हमें यहाँ पे सिलाई चलानी है। तो इस तरह से ये देखिए, ये stitching मैंने कर ली है और मैं पास से आपको ये दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से स्टिच कर दिया मैंने। अब हमें यहाँ कॉर्नर पर तिरछी cutting देनी है इस तरह से। अब जो ये cutting डालेंगे, ध्यान रखें आपकी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। तो दोनों तरफ जहाँ ये कॉर्नर है, इस तरह से हल्की सी मैंने ये cutting दे दी ताकि जब हम ये पॉकेट पलटेंगे तो ये आसानी से बहुत फिनिशिंग के साथ पलट जाएगी। अब पॉकेट को हम पलट के पीछे की तरफ ले जाएंगे और ऊपर जो पैंट का हिस्सा है जहाँ से हमने ये पॉकेट सिली है, वहाँ पर इस तरह से टॉप स्टिच डाल देंगे ताकि हमारी ये फिनिशिंग अच्छी सी दिखाई दे। तो एक पार्ट पॉकेट का हमने इस तरह से जोड़ दिया। यहाँ पे क्योंकि ये वुलन पैंट है तो मुझे थोड़ा सा दिक्कत हुई है। अगर आप कॉटन का बनाएंगे तो बिल्कुल हाथों से जब आप नाखूनों से उस पर क्रीज बनाएंगे तो बहुत अच्छे से फोल्ड हो जाती है, और या फिर आप इस पर आयरन भी कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा फ्रंट साइड हो गया पॉकेट का तैयार। अब इसमें हमें बैक साइड में दूसरा पार्ट जोड़ना है पॉकेट का। तो देखिए, इस तरह से मैंने इसको रखा और बिल्कुल जैसे शेप है पॉकेट का, बिल्कुल उसी तरह से किनारे से किनारे को मिलाएंगे। पहले इसको अच्छे से सेट कर लेंगे और उसके बाद ऊपर वाला जो हिस्सा हमने रखा था उसे पलट के पीछे की तरफ ले जाएंगे। यहाँ पे हम अंडरग्राउंड stitching करने वाले हैं। तो ये देखिए, इस तरह से जहाँ से हमने कर्व दिया था वहाँ से इस तरह से हल्का सा गोलाई में इसको नीचे से ऊपर तक पूरा स्टिच कर देंगे और दोनों पार्ट आपस में जोड़ देंगे। तो इस तरह से ये दोनों पार्ट आपस में अटैच हो जाएंगे और इसे अब इस तरह से पलट देंगे। तो ये जितनी भी stitching हमने की है ये सब अंदर चली जाएगी। यहाँ मैंने हल्का सा कट डाला है और इस तरह से किसी नुकीली चीज़ से इसे अब हम पलट लेंगे। तो ये देखिए, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये पॉकेट तैयार हो गई है। इसमें मैं नीचे एक टॉप स्टिच दे दूंगी ताकि थोड़ी मजबूती भी आ जाए और थोड़ी फिनिशिंग हो जाए। आप चाहें तो पूरी पॉकेट पे ऊपर तक दे सकते हैं।
तो ये देखिए, ये बेस हमारा पॉकेट का तैयार हो गया है। अब इसे हमें पैंट के साथ अटैच करना है। तो इसे सिम सिंपली देखिए, हमने अच्छे से फ्लैट करके नीचे रख ली है पॉकेट को और जो ऊपर पैंट वाला हिस्सा है, जहाँ से हमारी पॉकेट शुरू हो रही है, वहाँ से हम इसे इस तरह से सिलना शुरू करेंगे। जितना सिलाई मार्जिन दिया था आधा इंच, सिर्फ़ वहीं से हमें सिलना है। और देखिए, जहाँ से हमारी ये पॉकेट शुरू हो गई, ध्यान रखना है, जो ओपन एरिया है, उसे stitching में नहीं लेना है, अदरवाइज़ हमारी पॉकेट बंद हो जाएगी। सिर्फ़ हमने जो नीचे पॉकेट का जो दूसरा वाला पार्ट अटैच किया था, उस वाले पार्ट को हमें पैंट के साथ अटैच करना है। तो ये देखिए, ये इस तरह से अटैच हो गया। अब इसमें हम क्रॉच अपना जोड़ देंगे, जो दूसरा वाला लेग का साइड है, और उसके बाद हम ऊपर इस पे बैक साइड रखेंगे। तो ऊपर भी देखिए, जो ये थोड़ा सा पॉकेट वाला हिस्सा था, इसे भी मैंने अटैच कर दिया है ताकि बेल्ट जोड़ते समय ये इधर उधर ना हो। तो ये अटैच हो चुका है। अब इस पे मैं आपको बैक पार्ट रख के दिखा देती हूँ कि कैसे स्टिच करना है। तो बैक पार्ट भी मैंने क्रॉच एरिया जोड़ लिया है और इसे अब हम नीचे, यानी कि जहाँ हमारे पाँचे होते हैं, मोहरी होती है, वहाँ से जोड़ना शुरू करेंगे। ध्यान रखें, जब भी आप आगे और पीछे का पार्ट जोड़ें पैंट का तो आपको नीचे से शुरू करना है ताकि एक्स्ट्रा अगर थोड़ा बहुत हो भी तो वो आपका बेल्ट के साइड में आ जाए। अब देखिए, नीचे से बिल्कुल स्ट्रेट स्टिच दी है मैंने और ऊपर जहाँ से पॉकेट स्टार्ट हुई है, वहाँ बस उसी तरह से ध्यान रखना है, आधा इंच का सिलाई मार्जिन जितना हमने दिया था, उसी के अकॉर्डिंग इसको स्टिच करते जाना है। और जो पॉकेट का ओपन वाला एरिया, आप चाहें तो फिंगर से उसे थोड़ा अंदर की तरफ़ करते रहें ताकि वो स्टिच में ना आए। तो ये देखिए, ये इस तरह से ऊपर तक मैंने सिल दिया है। और मैं ये पलट के अब आपको दिखाती हूँ, इसकी फिनिशिंग देखिए दोस्तों। ये देखिए। ये हमारा बैक पार्ट जुड़ चुका है और ये हमारा फ्रंट साइड है और पॉकेट का एरिया ये देखिए। तो इस तरह से ये देखिए मैंने ये पूरा तैयार कर लिया है बेल्ट वगैरह लगाकर और ये है हमारी पॉकेट और आप देखिए फिनिशिंग इसकी बहुत अच्छे से और कन्वीनियंट है बहुत अच्छे से। जो इस ओपनिंग दी हमने सेवन इंच की, ये आप इस तरह से पूरा हाथ इसमें अंदर तक डाल सकते हैं और गहराई देखिए मैंने सिर्फ़ बारह इंच की दी है पर काफ़ी गहरी है। और मैं अभी आपको इसमें एक मोबाइल भी डाल के दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से ये मेरा पूरा हाथ इसमें चला जा रहा है, काफ़ी डीप बनी है और अगर आप इसमें कुछ भी सामान रखेंगे तो वो वापस बाहर नहीं आएगा। ये देखिए, इस तरह से आप देख सकते हैं, ये पूरा मोबाइल इतना चौड़ा काफ़ी है मेरा और ये पूरा अंदर तक आ गया है। और इस तरह से ये देखिए, आपको दिख रहा होगा ये रखा हुआ। तो काफ़ी स्पेस है इस पॉकेट में और इस तरह से काफ़ी इजीली ये हम तैयार कर सकते हैं। तो ये पॉकेट मैंने दोनों साइड में बनाई है, आप चाहें तो एक ही तरफ बनाएं, अगर एक तरफ बनाएं तो आप राइट साइड में बनाएं। तो इस तरह से आप इसका शेप भी देख सकते हैं मेरी plazo pant का। आ, बहुत फिनिशिंग के साथ है और बिना स्केल के, बिना कर्व रूलर के मैंने ये तैयार किया है। इसकी पूरी cutting और stitching मैं कई बार दे चुकी हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसकी लिंक भी आपको दे दूँगी, ताकि अगर आपको देखना हो तो पूरी stitching और cutting तो आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी तरह से टेलर्स भी दोस्तों तैयार करते हैं। ये पॉकेट पैंट में लगाने का तरीका मैंने आप लोगों के साथ जो शेयर किया, I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.